हेलो एव्रिवन वेल्कम बैक टू दिस चैनल और आज मैं आपके लिए मारुति सुजुकी बलीनो का 2020 फेसलिफ्ट का सेकेंड टॉप मॉडल लेकर आया हूँ बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसको टैली करेंगे इसके सेकेंड बेस मॉडल से और टॉप मॉडल से पर फिलाल अभी आप 6 colors option में से एक जो color देख रहे हैं ये bluish formation पे मिलेगा और 4 variant में available है जिसमें से ये जो है ये top second variant आता है अब इसके on-road price के बारे में बात कर लेते हैं ताकि आपका conclusion clear हो जाए तो ये vehicle आपको 9,54,000 रुपीज on-road राइपूर में मिलेगी आपके city में ये definitely vary करेगा और accessories आप इसमें exclude कराते हैं तो आपको 10-12,000 ये कम में मिल जाएगा जैसे सामने देखेंगे तो मैं दूसरे चैनल पर इसका lighting जला के दिखा चुका हूँ कि रात की visibility कैसी है और ये DRL formation कितना बहतर लगता है तो आप मेरे दूसरे चैनल जो प्रशान्थ Morris नाम से है उस पर जाके देख सकते हैं फिर जैसे सामने का setup complete होगा तो नीचे fog lamps इसमें provide नहीं कराएगे हैं पर इसमें top model के compare में आपको chrome touch जरूर मिलेगा फिर बीच वाले portion को tally करें तो यहाँ पर Maruti Suzuki का logo मुन है बीच में और chrome touch दिया हुआ है जो left side से लेकर right side तक फैला हुआ आपको मिलता है वहीं पर आप side के glance देखेंगे तो side का glance बहुत ज़ादा attractive है मुझे एक normal पैमाने में ये color ज़ादा attractive लगा as compared to other पर थोड़ी सी carrying ये cut in होती है इसलिए सब कोई white color ज़रूर prefer करते हैं फिर अगर आप शुरू कर रहे हैं तो मैं आपको engine भी बता देता हूँ जिसमें 1.2 liter का engine प्रोवाइड कराये गया है और इसमें आपको 88 bhp का गजब का power और torque 110 के उपर मिलता है जो कि इस vehicle के हिसाप से बहुत अच्छा है इस variant में आपको chrome touch मिलता है और वहीं पर अगर interior के देखें तो कुछ इस प्रकार से आपको dark theme में interior मिलेंगे जहां पर यह वाला portion यह MID screen है और यह थोड़ा effective मुझे लगता है as compared to other क्योंकि इसमें थोड़ा सा यह attraction जैदा रहता है फिर जैसे ही center system के बारे हम बात करें तो यहां पर center console काफी अच्छा है और यह infortiment system में भी आपको normal screen यह खुलता हुआ दिखेगा तो यह मैं start stop button एक पर press कर दे रहा हूं तो यहां पर अब यह खुलता हुआ दिख रहा है जिसमें FM set है और यह सामने का जिसमें ID screen में बात करता है यह low fuel के indication दे रहा है ऊपर time बताता है थोड़ा सा blur में हाब clear कर देता हूं 24 degree Celsius की जान बताता है वहीं पर आप देखेंगे dashboard में तो dashboard का सबसे उपर जो भाग है वो blackish formation में है यह silver और gray के मिश्रट में है और नीचे वाला bluish देता है वही same compare आप side के तरफ करेंगे तो भी आपको वही चीज मिलेगा इसमें उपर वाले portion में black है बीच वाले portion में bluish मिलता है और य उनों के तरफ आपको piano black finish touch दिया हुआ है जो की एक प्रमाने में काफी ज्यादा खुबसूरत लगता है अब आते हैं इस vehicle के important part की तरफ और वो है कि अगर आप इस vehicle को purchase करते हैं तो आप कितना comfortable passenger के रोप में बैट पाएंगे तो मैं 5 foot 10 inch हूँ और यहां मैं बैट के आपको दिखा रहा हूँ तो इतना आप space देख रहे होंगे लगभग लगभग मुझे मिला है which is good enough फिर आते हैं इसके सामने display की अगर dashboard पीछे वाले passenger कोई बैठते हैं तो किस प्रकार का lens उन्हें देखेगा तो पीछे अगर आप बैठते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपको look दे करने के पहले मैं आपको यह दिखा देता हूँ कि इसका cushioning और इस second top model में कुछ इस प्रकार का आपको seat cover मिलता है जो की efficient और good enough है फिर जैसे पीछे के portion को मैं tally करूँ तो back lamps का setup कुछ इस प्रकार से है आप tally कर लिजगे कि सामने का जितना भी formation था उसके compare में पीछे as it is same attractive है की नहीं second base model से आप compare करेंगे तो यहां पर आपको chrome touch provide कराये गया है और नीचे same as it is Suzy का जो logo mono है वो आपको chrome में ही मिलता है एक lens में रात को यह बहुत ज्यादा खुबसूरत लगेगा मैं आपको overall tally करके बता दूँगा कि lighting रात को कितना ज्यादा back lamps का suit करता है और सामन की जो visibility है उसके लिए भी next video में बनाने वाला हूं फिर पीछे वाले portion के तरफ आये हैं तो एक important चीज को भी tally कर लेते हैं वो है इसका boot space तो इस vehicle में 318 लीटर का गजब का boot space मिलता है जो Indian family के साब से बहुत ज्यादा useful होगा जिसका मैं पीछे का जो spare wheel है वो दिखा देता ह तो इसमें आपको 185 65R 15 inch के extra stepney setup मिलेगा जो की useful होगा sufficiently enough के लिए और वहीं पर जैसे मैं close करूँ और look को देखूँ तो यहाँ पर एक चीज notice होता है कि fuel cap आपको left side जो दिया हुआ है ये इस vehicle में 37 liter का fuel capacity आपको मिलता है जो की normal vehicle के हिसाब से more than sufficient है फिर आप side का look देख रहे chrome होते हुए second base model में वहां तक जाता है और एक वे में attractive है side में जैसे मैं wheel को दिखाया तो इसे भी मैं tally कर लेता हूँ तो अगर आप top models compare करेंगे तो उसका जो wheel setup है alloy wheel का वो बहुत ही ज़्यादा खुपसूरत लगता as compared to this one पर इस vehicle में आपको 195 55R 16 inch के setup मिलेंगे जो की overall average अ attractive लगता है तो night visibility के लिए जैसे मैं starting वीडियो में बता रहा था कि रात को कैसा लगेगा तो वो आप बाद में टैली कर लेजेगा पर normally अभी दिन में ये कुछ इस प्रकार से खुपसूरत सा चमकता हुआ दिखता है जिसमें सामने आप DRL के setup को देख रहे हैं और यह white glens है वो ज्यादा खिल के आ रहा है एक अगर night visibility के बारे में अगर आपको कोई वीडियो चाहिए तो मुझे comment जरूर बताइए क्योंकि रात को मेरा drive का कुछ plan बन रहा है तो मैं आपके लिए ये option भी लेकर रहा हूँ ताकि आपको confusion clear हो सके तो यह था quick walk around about the balino second top model आपको कैसे ल experience डाल चुका है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है total experience के साथ वाला तो जरूर देखेगा see you in the next video